बिग बोस 13 के बाद सनी लियोनी के साथ रोमैंस करेंगे असीम रियाज मिला बड़ी फिल्म का उफर बिग बोस 13 बले ही टीवी का सबसे विवादित रियाल्टी सो कहा जाता हो लेकिन इस सो में भाग देने वाले कंटेस्टेंट की जिंदगी बदल जाती है ये सीजन अगर सबसे जादा किसी के लिए फिल्म लेकर आया है तो वह है असीम रियाज उन्हें सो से पहले कोई खास पैचाब नहीं मिल थी लेकिन बिग बोस में आने के बाद असीम रियाज को लाको करोर लोग का सपोर्ट मिला है इसी बीच हारली मेंन के लिए एक बड़ी खबर सा रही है बताया जा रहा है कि असीम को सनी लियोन के साथ फिल्म करने का मौका मिलने वाला है कई मीडिया रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि असीम के लिए एक बड़ी फिल्म का उपर इंजार कर रहा है जिसमें वो सनी लियोन के साथ रोमाइंस करते दिखाई देने वाले है फिल्मी बीट की एक रिपोर्ट में बताया गया है कि बोली वुड के मश्यूर डिरेक्टर मेजबट आसीम को फिल्म उपर कर सकते हैं बताया भी जा रहा है कि गरसे निकलने से पहले ही आसीम इस फिल्म को साइन कर सकते हैं हाला कि अभी तक इस मामले पर किसी तरह का official announcement नहीं हुआ है बता दे कि इससे पहले बिग बोस के जरेज सनी लियोनी को बले मेजबर्ट ने फिल्म का उपर दिया था सनी लियोनी मेजबर्ट की फिल्म जिसम टू में नजर आई थी इसके अलावा सनी लियोनी आसिम से मुलाकात भी कर चुकी हूँ अपनी फिल्म लागनी में में स्री टेंस के प्रमोसन के सिल्सिम में बिग बोसेगर दिल्चेश फटाज लेकर पहुची थी आप देखना होगी एक खबर कहां तक सच है बता खबर अच्छे लगे तो लाइक करें और सब्सक्राइब करना ना बोले थैंक्यो